हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज परिमेय संख्याओं का जोड़ सीखेंगे कि परिमेय संख्याओं को कैसे जोड़ा जाता है। फ्रेंड्स, इसमें आपको बहुत ज़्यादा सिंपल तरीका से सिखाया गया है। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके सामने क्वेश्चन लिए हैं, इसमें दो प्रकार से क्वेश्चन लिए हैं। फ्रेंड्स, आपका पहला क्वेश्चन होगा कि जब हर समान होगा तो इसको इस प्रकार कैसे जोड़ेंगे, और फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन आपका होगा कि जब इसका हर असमान होगा, यानी कि उसका हर समान नहीं होगा, तो उसको किस प्रकार से जोड़ा जाएगा। चलिए फ्रेंड्स देखिए आपको समझाते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं कि जब हर समान हो, जब हर समान हो तो उसको किस प्रकार जोड़ते हैं। तो इसको स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ एक दो बेसिक कंसेप्ट बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपको कहीं भी परिमेय संख्या आपको इस प्रकार लिखा मिल जाए, जैसे देखिए माइनस तीन बटा के चार, ये तो ठीक है, अपने जगह पर कहीं भी आपको माइनस तीन बटा के चार लिखा मिल जाए तो ये सही है। लेकिन जब भी परिमेय संख्याओं को जोड़ना होगा तो फ्रेंड्स कभी भी ध्यान दीजिएगा कि इसके हर में जैसे यहाँ माइनस आ गया, यहाँ माइनस आ गया, इसके हर में कभी भी माइनस का चिन्ह नहीं होना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, आपको लिखा मिल जाए दो बटा के माइनस पाँच, तो यहाँ पर डायरेक्ट इसको लिखना होगा तो इस माइनस को ऊपर लेके लिख दीजिएगा, माइनस दो बटा के पाँच लिख दीजिएगा, ठीक है। देखिए, और कहीं पे आपको मिल जाए कि माइनस दो बटा के माइनस पाँच, तो इसको क्या करेंगे, ऊपर और नीचे जो माइनस है इसको आपस में कैंसिल कर दे, यानी कि डायरेक्ट हटा देते हैं। इसको किस प्रकार लिखेंगे, दो बटा के डायरेक्ट पाँच लिखेंगे, ठीक है। इन दोनों कंसेप्ट को आप ख्याल कीजिएगा। यदि हर में यदि ऋण चिन्ह आता है तो उसको डायरेक्ट ऊपर भेज दीजिएगा, अंश और हर दोनों में ऋण आता है तो माइनस माइनस कैंसिल आउट करके यानी दो बटा के पाँच डायरेक्ट लिख दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आपको यहाँ बताते हैं सवाल, और इसको देखिए कितना सिंपल तरीका से सवाल को हल करते हैं। देखिए यहाँ पे इसके हर को ध्यान से देखिए, आप जब ध्यान से देखेंगे तो इसको हर को देखेंगे तो आप हर देख रहे हैं कि इसका बराबर है। जब हर बराबर है तो देखिए इसको क्या लिखेंगे, पहले इसको लिख लेते हैं चार बटा के पाँच। और जब भी कोष्टक के बाहर धन का चिन्ह होता है तो अंदर का चिन्ह कभी भी नहीं बदलते हैं फ्रेंड्स, इसको आप याद रखिएगा कि जब भी कोष्टक के बाहर धन का चिन्ह है तो अंदर का चिन्ह नहीं बदला जाता है। तो अंदर का चिन्ह ऋण है तो यहाँ पर क्या करेंगे, ऋण दो बटा के पाँच है तो दो बटा के पाँच रहने दीजिए, ठीक है। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, देखिए हर बराबर तो इसको इसी प्रकार पाँच लिख लीजिए, और यहाँ पे चार है तो चार लिखिए, यहाँ पे दो है तो दो लिख लीजिए। अब इसको क्या करिए, चार में से दो घटाएंगे दो बचेगा, यहाँ पे पाँच हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स यही आपका क्या आ जाएगा, आंसर होगा। देखिए कितना सिंपल है। अगला क्वेश्चन चलिए हल करते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है, माइनस चार बटा के माइनस पाँच, देखिए अंश में भी माइनस हर में भी माइनस, ये माइनस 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 आपस में कैंसिल आउट हो गए, कितना बचा बचेगा, चार बटा के कितना लिख सकते हैं इसको, चार बटा के पाँच लिखेंगे, ठीक है। अभी बताएं आपको, यहाँ धन का चिन्ह है, धन का रहने दीजिए, कोष्टक बनाइए। देखिए हर में ऋण का चिन्ह है तो इसको डायरेक्ट कहाँ भेज देंगे, ऊपर भेज देंगे, यानी माइनस दो बटा के पाँच लिख सकते हैं।
अब क्या कीजिए कि यहाँ पे चार बटा के पाँच है तो चार बटा के पाँच रहने दीजिए। जब कोष्टक के बाहर धन का चिन्ह है तो अंदर का चिन्ह नहीं बदला जाता है, तो अंदर का चिन्ह ऋण है तो यहाँ पे ऋण रहेगा, दो बटा के पाँच है तो दो बटा के पाँच रहने दीजिए। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, वही हर बराबर है आपस में तो इसको पाँच लिख लीजिए, यहाँ पे चार है तो चार रहने दीजिए, माइनस दो है तो दो, चार में से दो जाएगा दो हो जाएगा और ये आपका पाँच हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स ये भी आपका आंसर आ गया। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से परिमेय संख्याओं का जोड़ जोड़ते हैं जब हर समान हो। चलिए एक नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, जब हर समान न हो। ये आपका अगला सवाल है, जब हर समान न हो अर्थात जब हर समान नहीं हो। चलिए देखिए आपके सामने क्वेश्चन है, पाँच बटा के बारह में प्लस माइनस सात बटा के सोलह का जोड़ना है। जब जोड़ना है तो वही कंसेप्ट लगाएंगे। यहाँ पे पाँच बटा के बारह है, पाँच बटा के बारह लिख लीजिए। जब भी कोष्टक के बाहर धन का चिन्ह हो तो अंदर का चिन्ह नहीं बदला जाता है, यानी कि ऋण है तो यहाँ पर क्या है, ऋण सात बटा के आपका सोलह होगा। ठीक है, अब क्या करते हैं फ्रेंड्स, हर आपस में जब बराबर नहीं होता है तो इसको बराबर किया जाता है। बराबर करने के लिए क्या किया जाता है कि बारह और सोलह का लघुत्तम समापवर्तक अर्थात एलसीएम निकालते हैं। बारह और सोलह के एलसीएम जब निकालेंगे फ्रेंड्स तो आपका कितना हो जाएगा, अड़तालीस होगा। आप निकाल लीजिएगा। देखिए बारह का भाग अड़तालीस में देंगे इसका, तो बारह का टेबल इस प्रकार पढ़ेंगे कि आपका अड़तालीस आ जाए। पढ़िए, देखिए बारह के बारह, बारह चौबीस, बारह तेरह छत्तीस, बारह चौको अड़तालीस, कितने बार में आया, चार बार में। जब चार आ रहा है तो चार यहाँ पे लिख लीजिए, चार लिख लिए, और चार के गुणा इसके अंश में किया जाता है तो चार पच्चीस बीस, यहाँ पे बीस लिखेंगे, यहाँ ऋण का चिन्ह है, ऋण का देंगे। अब सोलह का टेबल इस प्रकार पढ़ेंगे कि आपका अड़तालीस आए। देखिए सोलह के सोलह सोलह बत्तीस, सोलह तेरह अड़तालीस, तीन बार में तीन इसके सर पे लिख लीजिए, यहाँ पे तीन का गुणा सात में करेंगे तीन सात इक्कीस होगा। अब इसको क्या करते हैं फ्रेंड्स, इसको आपस में घटा लीजिए। अब क्या करेंगे, जब भी घटाते हैं तो बड़ी संख्या में से ही छोटी संख्या घटाते हैं, तो इक्कीस में से बीस घटाएंगे कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, एक, और हर में अड़तालीस है तो अड़तालीस लिख लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करते हैं, जो बड़ी संख्या होती है उसके सामने का चिन्ह क्या है वही यहाँ पे चिन्ह रखते थे। देखिए इक्कीस बड़ी संख्या है, इक्कीस के सामने चिन्ह ऋण का है तो यहाँ पे क्या करेंगे, ऋण चिन्ह लगा देंगे, यही आपका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आंसर हो जाएगा। देखिए कितना सिंपल है ये। चलिए अगले क्वेश्चन को करते हैं। अगला क्वेश्चन भी उसी प्रकार लगाएंगे। देखिए ऋण से ऋण आपस में कैंसिल आउट करके कितना लिख सकते हैं इसको, तीन बटा के ग्यारह लिखेंगे। देखिए यहाँ पे जब कोष्टक के बाहर धन का चिन्ह अंदर का चिन्ह नहीं बदला जाएगा, यानी कि ऋण है तो यहाँ पे ऋण होगा, और चार बटा कितना है फ्रेंड्स, तैंतीस, तो यहाँ पे तैंतीस लिख लीजिए। अब इसके बाद क्या करते हैं फ्रेंड्स कि देखिए इसके हर को ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे ग्यारह यहाँ पे तैंतीस, हर बराबर नहीं है तो इसके हर को बराबर कीजिए, ग्यारह तैंतीस के एलसीएम निकालेंगे कितना होगा, तैंतीस होगा।
इस ग्यारह का पहाड़ा इस प्रकार पढ़ें कि तैंतीस आ जाए। चलिए पढ़ते हैं ग्यारह की ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह तैंतीस, कितना बार में आया? तीन बार में, यहाँ तीन लिख लीजिए। तीन का तीन में गुणा करेंगे कितना होगा? तितली के नौ होगा, यहाँ माइनस के चिन्ह माइनस का। तैंतीस का भाग तैंतीस में देंगे तो एक बार जाएगा, यहाँ पे एक लिख लीजिए, एक का गुणा चार में करेंगे कितना होगा? चार होगा। चलिए अब घटाते हैं, जब भी घटाएंगे तो बड़ी संख्या में छोटी संख्या, तो नौ में से चार जाएगा कितना बचेगा आपका? पाँच बचेगा। और हर में कितना है? तैंतीस है, तो यहाँ पे तैंतीस लिख लेंगे। यही फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स परिमेय संख्याओं का जोड़ कितना सिंपल, इस प्रकार से लगाइएगा आप और देखिएगा कितना सिंपल तरीका से आप लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब करें।